बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम, welcome to my kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी हमारे भरूच शहर का बहुत ही फेमस और बहुत ही पॉपुलर Dal gost pulav की रेसिपी। और हमारे भरूच शहर की शादियों में ये Dal gost pulav बनता ही है। बहुत ही टेस्टी ये Dal gost pulav बनता है और हम ये बिल्कुल भठियारा स्टाइल से बनाएंगे। माशाअल्लाह ये खाने में गर्मा-गर्म बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आप भरूच शहर के हो या तो फिर भरूच शहर की शादियों में आए हैं तो आपने ये Dal gost pulav ज़रूर से खाया होगा। हम इसे घर पे बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं और बिल्कुल हम ये भठियारा स्टाइल से बनाएंगे। recipe अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को ज़रूर से लाइक और शेयर कर दीजिएगा और मेरी चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। Dal gost pulav बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम Dal gost बनाएंगे और उसके लिए हम एक स्पेशल गरम मसाला बनाएंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे डेढ़ चम्मच सूखा धनिया ले लिया है, एक चम्मच ज़ीरा, एक चम्मच शाह ज़ीरा, एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच काली मिर्च, बीस से पच्चीस लौंग, दो से तीन बादियान के फूल, दालचीनी, दस से बारह छोटी इलायची और चार बड़ी इलायची ली है। ये सारे खड़े मसाले हम ड्राई रोस्ट करेंगे। कढ़ाई में हम ये सारे मसाले डाल देंगे और बिल्कुल स्लो फ्लेम पे हम इसे दो मिनट तक ड्राई रोस्ट करेंगे। और ध्यान रखें कि ये मसाले जलने नहीं चाहिए। तो देखिए हमारी दो मिनट हो गई है। अब हम इसे मिक्सी जार में निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। खड़े मसाले हमारे ठंडे हो गए हैं। अब हमें इसमें दो चीज़ें और डालनी है। जायफल का एक छोटा सा टुकड़ा डालेंगे और दो जावंत्री ले लेंगे। ये सारे मसाले हम अच्छे से पीस लेंगे और इसका एक फ़ाइन पाउडर बना देंगे। तो देखिए मैंने इसे अच्छे से पीस लिया है। Dal gost का फ्रेश मसाला बिल्कुल हमारा बनके तैयार है। बहुत ही अच्छी इसकी खुशबू आ रही है। इसमें से जितनी ज़रूर लगेगी इतना हम Dal gost में ये गरम मसाला डालेंगे और दूसरा हम स्टोर करके रख देंगे। भटियारी यही स्टाइल से Dal gost का गरम मसाला बनाते हैं और इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो चलिए अब हम Dal gost बनाने की तैयारी करते हैं। तो इसके लिए मैंने प्रेशर कुकर में तीन बड़े चम्मच तेल ले लिया है और इसमें हम कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे, जिसमें मैंने ज़ीरा, काली मिर्च, लौंग, बादियान, दालचीनी, छोटी इलायची और बड़ी इलायची ले ली है। और इसे हम अब तेल में डाल देंगे और कुछ सेकंड के लिए हम इसे भून लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे दो मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज, जिसे मैंने ऐसे लंबे लंबे स्लाइस में काट लिया है। हल्का सा इसमें कलर आ जाए वहाँ तक हम इसे भून लेंगे। तो देखिए हल्का सा प्याज का कलर चेंज हो गया है। इससे ज़्यादा डार्क ब्राउन कलर हमें प्याज का नहीं करना है। अब हम इसमें डाल देंगे मटन। मटन मैंने यहाँ पे चार सौ ग्राम लिया है। मटन का कलर चेंज होने तक हम इसे प्याज के साथ अच्छे से भून लेंगे।
तो देखिए दो से तीन मिनट के बाद हमारे मटन का कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन की पेस्ट। दो चम्मच मैंने अदरक लहसुन की पेस्ट डाली है। अब हम फिर से इसे अदरक लहसुन के साथ अच्छे से भूनेंगे और इसे हम लगातार हिलाते भी रहेंगे ताकि नीचे से ये चिपके नहीं। मैंने इसे दो मिनट तक अदरक लहसुन के साथ भी अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें दूसरे मसाले डालेंगे। दो मीडियम साइज़ के टमाटर को मैंने ऐसे छोटा छोटा काट लिया है, ये डाल देंगे। तीन हरी इलायची डालेंगे, थोड़ा सा पुदीना और हरा धनिया और मेथी के पत्ते डाल देंगे। और साथ ही में हम इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधी चम्मच हल्दी डाल देंगे। एक बार इसे हिला लेंगे। साथ में हम टेस्ट के हिसाब से नमक भी डाल देंगे। अच्छे से हम सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। ये रेसिपी मैं आपको बिल्कुल भठियारा स्टाइल से ही सिखा रही हूँ। बिल्कुल हम जो शादियों में खाते हैं वही टेस्ट का ये दाल गोश्त बनके तैयार होगा। मैंने इसमें थोड़े से फ्रेश मेथी के पत्ते डाले हैं, पर अगर आपके पास ना हो तो आप कसूरी मेथी भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें तुअर की दाल डाल देंगे। तुअर की दाल को मैंने एक घंटे पहले पानी में भिगा दिया था और मैंने दो कप तुअर की दाल ली थी। अच्छे से हमें इसे मिक्स कर लेना है। हम जब घर पे दाल गोश्त बनाते हैं तो हम मटन अलग से बॉईल करते हैं और तुअर की दाल भी अलग से बॉईल करते हैं और फिर हम मसाला फ्राई करके दाल गोश्त बनाते हैं। पर भटियारे दाल और गोश्त इस तरीके से साथ में ही बनाते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच जितना दाल गोश्त का गरम मसाला, जो हमने शुरुआत में ही फ्रेश बनाया था। सारी चीज़ों को हम दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। मसालों की अच्छे से भुनाई होगी तो ही हमारा दाल गोश्त बहुत ही अच्छा लगेगा। अब हम इसमें डाल देंगे तीन ग्लास भर के पानी, और पानी मैंने यहाँ पे गरम करके ही डाला है। अच्छे से एक बार हिला लेंगे और इसमें एक उबाल आने देंगे। एक उबाल हमारा आ गया है। अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद कर देंगे। हाई फ्लेम पे ही हम इसकी पाँच सीटी आने देंगे और फिर हम गैस की फ्लेम को स्लो करके दस मिनट तक होने देंगे। दाल गोश्त हमारा होता है वहाँ तक हम पुलाव बना लेंगे। तो इसके लिए मैंने प्रेशर कुकर में यहाँ पे तीन बड़े चम्मच तेल ले लिया है। अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ की प्याज को ऐसा लंबा लंबा काट के डाल देंगे और इसका हम बिरस्ता बना लेंगे। तो देखिए हमारा बिरस्ता बन गया है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब यही तेल में हम कुछ खड़े गरम मसाले डालेंगे, जिसमें मैंने ज़ीरा, लौंग, दालचीनी, काली मिर्ची, बादियान, छोटी इलायची और बड़ी इलायची ले ली है। इसे हम कुछ सेकंड के लिए चला लेंगे।
थोड़े से हम इसमें करी पत्ते डालेंगे, दो हरी मिर्ची काट के डालेंगे और एक चम्मच हम अदरक लहसुन की पेस्ट डालेंगे। अच्छे से हम इसे हिला लेंगे। ध्यान रखें कि हमारे मसाले जलने नहीं चाहिए। अगर मसाला जल जाता है तो पुलाव का कलर थोड़ा चेंज हो जाता है और पुलाव हमारा थोड़ा ब्राउन कलर का हो जाता है। अच्छे से हम इसे एक से डेढ़ मिनट तक भून लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे छः ग्लास पानी। पानी हमें चावल के हिसाब से ही लेना चाहिए। पानी में हम एक उबाल आने देंगे।
तेल के साथ आप एक चम्मच घी भी डाल सकते हैं।
पानी हमारा अच्छे से उबल गया है। अब हम इसमें मसूर डाल देंगे। चाय का छोटा कप जो आता है वो मैंने आधा भर के ही मसूर लिए थे, जिसे मैंने दो घंटे पहले पानी में भिगा दिए थे। तो हम इसमें मसूर डाल देंगे और इसे हम पानी में दो से तीन मिनट तक पकने देंगे। यहाँ पे पुलाव मसूर का ही बनता है और अगर आप चाहो तो मसूर को पूरी रात भर भिगा के भी रख सकते हैं। दो से तीन मिनट हमारी हो गई है। अब हम इसमें चावल डालेंगे। तो चावल मैंने यहाँ पे पाँच कप लिए हैं और इसे मैंने दो तीन बार अच्छे से पानी से धो लिए हैं। और ये मेरे कोलम के चावल है। कोलम के चावल से पुलाव बहुत ही अच्छा बनता है और भटियारे भी पुलाव बनाने के लिए कोलम के चावल ही इस्तेमाल करते हैं। तो अब हम ये चावल डाल देंगे। अगर कोलम के चावल ना हो तो आप घर में जो भी चावल इस्तेमाल करते हैं वो चावल भी ले सकते हैं। टेस्ट के हिसाब से हम इसमें नमक डाल देंगे और एक बार हम इसे अच्छे से हिला लेंगे। इसे हम ढक्कन लगाए बिना ही तीन से चार मिनट तक अच्छे से उबाल लेंगे और गैस की फ्लेम को हम हाई ही रखेंगे। तो देखिए मैंने इसे तीन से चार मिनट तक अच्छे से उबाल लिया है और हमारे चावल भी अब थोड़े-थोड़े पकने लगे हैं। तो अब हम इसमें थोड़ा सा दूध डालेंगे और साथ ही में हम इसमें दो चम्मच दही डालेंगे और दही हमारा खट्टा नहीं होना चाहिए। और साथ ही में हम इसमें दो ड्रॉप्स केवड़ा एसेंस डालेंगे और केवड़ा एसेंस हमें देख के ही डालना है। अगर हम दो ड्रॉप से ज़्यादा केवड़ा एसेंस डालेंगे तो इसकी ही पुलाव में बहुत ज़्यादा स्मेल आएगी, जिससे हमारा पुलाव अच्छा नहीं लगेगा। तो सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाएंगे और हाई फ्लेम पे हम दो सीटी आने देंगे और उसके बाद हम गैस की फ्लेम को स्लो करके 10 मिनट तक होने देंगे। इस तरीके से पुलाव बनाने से हमारा पुलाव बहुत ही अच्छा और खिला-खिला बनेगा। अब हम Dal को चेक कर लेंगे। देखिए मैंने ये दूसरे कुकर में Dal gost को ट्रांसफ़र कर लिया था। हमें गोश्त को बिल्कुल पका नहीं लेना है, थोड़ी कसर बाकी रखनी है क्योंकि हमें इसमें अभी लौकी भी डालनी है। तो मैंने यहाँ पे छोटी सी लौकी को छील के ऐसे बड़े-बड़े पीस में ही काट लिया है। अच्छे से हम इसे हिला लेंगे। आप देख सकते हैं हमारे गोश्त में अभी भी थोड़ी कसर बाकी है। अब हम फिर से इसका ढक्कन लगा के दो सीटी आने तक पका लेंगे ताकि हमारा गोश्त और लौकी अच्छे से गल जाए और पक जाए।
तो चलिए हमारा पुलाव बनके तैयार है, इसे हम खोल के देख लेंगे। बहुत ही अच्छा हमारा पुलाव बना है। अब हम इसमें थोड़ा सा येलो फूड कलर डाल देंगे, जिसे मैंने पानी के साथ थोड़ा सा मिक्स कर लिया था। ऊपर ऊपर ही हमें इसे मिक्स कर लेना है। इससे पुलाव का कलर बहुत ही निखर जाता है। अब हम इसमें बिरस्ता डाल देंगे, जो हमने शुरुआत में बना लिया था। जितने भी हमने इसमें मसाले डाल के पुलाव बनाया है, इससे हमारे पुलाव की बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम Dal भी देख लेंगे। आप देख सकते हैं कि हमारी Dal बहुत ही अच्छे से गल गई है और इसमें हमने जो लौकी डाली थी वो भी पक गई है और गोश्त भी हमारा अच्छे से गल गया है। Dal में हम थोड़ा सा हरा धनिया और पुदीना डाल देंगे, थोड़ा सा हम बिरस्ता डाल देंगे और इसे हम अच्छे से हिला लेंगे। बहुत ही बढ़िया हमारी Dal बनके तैयार है। तो चलिए गर्मा गर्म Dal Gosht को हम सर्व कर लेंगे। तो Bharuch की शादियों में जिस तरीके से Dal Gosht सर्व होता है, बिल्कुल वही तरीके से हम Dal Gosht को सर्व करेंगे। बड़े से थाल में हम पुलाव निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं कि बहुत ही खिला खिला हमारा पुलाव बनके तैयार हुआ है। मैंने पुलाव बनाने के लिए कोलम चावल इस्तेमाल किए हैं। अगर आप चाहो तो बासमती राइस भी ले सकते हैं, पर कोलम के चावल से ही पुलाव बहुत ही अच्छा लगता है। अब हम बीच में बड़ा सा बाउल रख देंगे और उसमें हम हमारा गर्मा गर्म Dal Gosht सर्व करेंगे। तो ये Dal Gosht की रेसिपी आपको कैसी लगी वो कमेंट के ज़रिए मुझे ज़रूर से बताइएगा। Bharuch की ये बहुत ही स्पेशल डिश है Dal gost pulao. थोड़ा सा हम इसके ऊपर बिरस्ता डाल देंगे और थोड़े हरे धनिए के साथ हम इसे गार्निश कर लेंगे। साथ में हम कैबेज और ककुम्बर का सलाद सर्व करेंगे, जिसमें मैंने राई का तड़का दे दिया है और साथ में हम अचार भी रख देंगे। और गर्मा गर्म Dal gost pulao बहुत ही अच्छा लगता है। तो आज की मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो और यूज़फुल लगी हो तो मेरे वीडियो को ज़रूर से लाइक और शेयर कर दीजिएगा।
और मेरी चैनल पे नए हो तो मेरी चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा, क्योंकि मेरी चैनल पे आपको ऐसी ही यूनिक और आसान रेसिपी मिलती रहेगी। सो इंशाअल्लाह मिलते हैं एक ऐसी ही नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, हैप्पी कुकिंग।